तो क्या हमारी गेम के अंदर आरजी स्टूल में एक सीक्रेट चीट को लिखने से डोरेमोन आता है? तो आज हम इसी टाइप्स के कुछ मिथ्स को कंफर्म या फिर बस्ट करने वाले हैं। एंड आज आपको मज़ा भी काफ़ी ज़्यादा आने वाला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। हमारा पहला मिथ ये है कि ऑटो रिक्शा और बोर्ड में एक साथ बैठोगे और फिर कैमरा एंगल चेंज करोगे तो मैजिक होगा। अब इससे क्या यहाँ पर मैजिक होता है, चलो इस मिथ को ट्राई कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बोर्ड मंगा लेता हूँ एंड यहाँ पर मैंने बोर्ड पे मंगा लिया है। एंड मुझे अब इसके ऊपर एक रोटर रिक्शा को भी मंगवा लेना है, जिससे मैं इन दोनों को कनेक्ट करके दोनों में एक साथ बैठ सकता हूँ। एंड यहाँ पर बटन भी आ चुका है एंड मैं बैठ भी चुका हूँ। तो ना मैं यहाँ पर कैमरा एंगल चेंज करता हूँ और उस भाई ने कहा था कि इंटीरियर दिखाई देगा बोर्ड का, लेकिन यहाँ पर मैं देखना चाहता हूँ कैमरा एंगल चेंज करके यहाँ पर कोई भी बोर्ड का यहाँ पर इंटीरियर वगैरह तो दिख नहीं रहा, लेकिन मैं एक काम करता हूँ, मैं बोर्ड से उतर के ना यहाँ पर फिर से ट्राई कर लेता हूँ। तो पहले मैंने बोर्ड मांगा कि उसके ऊपर ऑटो रिक्शा को खड़ा किया था, लेकिन अब मैं इसका उल्टा करने वाला हूँ। एंड यहाँ पर इसके ऊपर मैं यहाँ पर बोर्ड को स्पॉन कर लेता हूँ एंड दोनों में एक साथ बैठने का बटन भी आ चुका है। एंड गाइस यहाँ पर मैं बैठ भी चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं कैसे कैमरा एंगल चेंज करता हूँ तो मुझे यहाँ पर कोई भी इंटीरियर वगैरह यहाँ पर दिखाई नहीं देता। एंड यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो उसको बस्टेड भी कर सकता हूँ, लेकिन एक और ट्राई करते हैं। एंड उस ट्राई में मैं अगर अलग तरीके से मैं यहाँ पर ट्राई करता हूँ इस मिथ को। तो लास्ट टाइम यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर ऑटो रिक्शा को यहाँ पर स्पॉन करता हूँ और इसके बगल में मैं पहले यहाँ पर इसको बोर्ड को स्पॉन करता हूँ। एंड इसके बीच में जाकर मैं इन दोनों को कनेक्ट करके बैठ जाता हूँ, फिर देखता हूँ मैं भी इनके हमारी बोर्ड का यहाँ पर इंटीरियर हमें दिखाई देने लग जाए एंड ये मैं मैं भी कंफर्म हो जाए। और अब यहाँ पर मैं कैमरा एंगल चेंज कर लेता हूँ, लेकिन गाइज ये तो मैं बस चढ़ रहा है। यहाँ पर ये वाला जब हम कैमरा एंगल चेंज करते तो यहाँ पर कोई भी हमें बोर्ड का इंटीरियर वगैरह दिखाई नहीं देता, इसी वजह से ये वाला मैं बस चढ़ निकलता है। तो हमारा नेक्स्ट मिथ है कि indian bike driving 3D game के अंदर सब गाड़ियों का कांच टूटता है, लेकिन ऑटो रिक्शा का कांच नहीं टूटता। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो कि मैंने यहाँ पर चार अलग अलग कार्स को स्पॉन किया है और उसके साथ मैंने उस टाइप पर यहाँ पर एक ऑटो रिक्शा को भी स्पॉन कर लिया है। तो सबसे पहले मैं सुप्रा के ऊपर शीशे के ऊपर फायर करके देखता हूँ एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर इसका कांच टूट जाता है। एंड मैं काम करता हूँ ना, मैं राइट साइड वाले यहाँ पर इस कांच को भी फायर करके देखता हूँ, लेकिन इसका जो ये वाला जो मतलब यहाँ पर कांच है वो टूटता नहीं है। एंड मैं काम करता हूँ, मैं फॉर्च्यूनर के ऊपर यहाँ पर फायर करके देखता हूँ तो गाइस फॉर्च्यूनर का भी यहाँ पर कांच टूटता है। एंड अब यहाँ पर मैंने थार के ऊपर फायर किया तो थार का भी यहाँ पर कांच टूट रहा है। एंड बाकी अब बची है हमारी एंडवर कार, जो कि अपनी गेम के अंदर न्यू मॉडिफाइड होकर आई है। एंड अगर ये वाला कांच टूट गया ना भाई, तो भाई यार मतलब इतनी महंगी गाड़ी का भी कांच टूट जा रहा है। एंड भाई अभी यहाँ पर मैं इसके ऊपर फायर करता हूँ, भाई मॉडिफाई होकर आई है फिर भी टूट गई। चलो भाई कोई बात नहीं भाई, गेम है। एंड उसके बाद रियल लाइफ का तो पता नहीं। अब यहाँ पर मैं ऑटो रिक्शा पे जाता हूँ एंड यहाँ पर मैं फायर करता हूँ, उसके ऊपर मैं बंदूक निकालता हूँ एंड मैं इसके ऊपर फायर कर लेता हूँ। एंड गाइस मैंने फायर कर लिया है, लेकिन इसका कांच का भाई पुर्जा भी नीचे नहीं गिर रहा। ये बुलेट प्रूफ है आई थिंक सो, ये जो कांच है ये बुलेट प्रूफ है या फिर गेम का खुद का फीचर है। चलो भाई इसी हिसाब से ये वाला मिथ कंफर्म होता है। हमारा तीसरा मिथ ये है कि कार बाय शोरूम के ऊपर वर्क नहीं करता आरजी टूल में लिखने से। अरे भाई साहब क्या ये सच्ची में ट्राई नहीं करता? मैंने अपडेट के बाद इसको ट्राई नहीं, क्योंकि मैं घूमने गया था बाहर, जिसकी वजह से वीडियो में नहीं आ पा रहा था। एंड मैं काम करता हूँ, मैं यहाँ से दूर चला जाता हूँ और दूर जाके मैं यहाँ पर कार्स बाय लिखूंगा, क्योंकि ये जो Cheat Code है वो पहले जो था भाई कार्स बाय लिखने से दूर जाके ही एक्टिवेट होता था। हमने मतलब शोरूम के अंदर कार्स आ जाती थी। एंड मैं यहाँ पे यहाँ पर काम करता हूँ, मैं आरजी स्टोर के अंदर जल्दी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कार्स बाय, जिसका स्पेलिंग है C A R S B U Y। मैं यहाँ पर जल्दी से लिख देता हूँ। एंड अब मैं यहाँ पर इसको एक्टिवेट करता हूँ तो यहाँ पर कुछ भी नहीं होता। एंड यहाँ पर अगर एक्टिवेट होता तो साइड में लिख कर आता, लेकिन ये जो यहाँ पर आपको देखने को मिला था वो मैंने यहाँ पर ये बटन्स को यहाँ पर गायब करके वापस लाया था, इसलिए यहाँ वहाँ पर RGS tool cheat code activate लिखा आया था। एंड मैं शोरूम पर वापस लौट के भी आ चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर कोई भी यहाँ पर मुझे तो देखने को नहीं मिलता यहाँ पर, जिसका मतलब ये है कि ये वाला मिथ 110% कंफर्म हो गया है। और अब हमारा फोर्थ मिथ ये है कि अगर आप न्यू एंडेवर को फर्स्ट पर्सन में चलाए और उसके अंदर एक फ़ोन होता है जिसमें जंगल की फ़ोटो होती है, भाई न्यू अपडेट का मिथ है, प्लीज़ ट्राई करो। <laughs> भाई पहले तो हमें ट्रक के अंदर आईफोन 14 प्रो मैक्स मिलता था, लेकिन अब ये ना हो कि हमें भाई इस वाली यहाँ पर कार के अंदर एंडेवर के अंदर हमें यहाँ पर एस सैमसंग एस ट्वेंटी फोर मिल जाए। अरे भाई यार क्या भी बोल रहा हूँ। एंड यहाँ पर मैंने कैमरा एंगल भी चेंज कर दिया, मेरे ख्याल से भाई इस वाली चीज़ की बात कर रहे थे, लेकिन भाई एक टैबलेट है जो कि कार के अंदर अवेलेबल होती है एंड है तो भाई मोबाइल की तरह। एंड यहाँ पर हमें जंगल का फोटो देखने को मिल जाता है, मे बी इसकी एक मिस्ट्री हो। तो भाई इसी तरह ये वाला मिथ कंफर्म होता है। तो हमारे यहाँ पर फिफ्थ मिथ ये है कि अपडेट के बाद टैंक से मिसाइल लॉन्च नहीं होती। यार वो ऐसे कैसे मिसाइल लॉन्च नहीं हो सकती भाई, ऐसा तो नहीं हो सकता भाई। ये मिथ मैं भी बस्टेड हूँ भाई। मैं काम करता हूँ यहाँ पर लॉन्च करके देखता हूँ, लेकिन यहाँ पर ये देखो मैं लॉन्च कर रहा हूँ तो यहाँ पर मिसाइल निकल रही है भाई। यहाँ पर ये वाला जो मिथ है यार ये यहीं पर बस्टेड होता है। यहाँ पर देख सकते हो मैं मिसाइल से फायर भी कर सकता हूँ। हमारे इस वाले भाई ने कहा था कि मिसाइल लॉन्च नहीं होती, लेकिन यहाँ पर आपके पास ही सामने सबूत है कि मिसाइल लॉन्च हो रही है, तो ये वाला मिथ बस्टेड होता है। तो अब हमारा लास्ट वाला और डोरेमोन का मिथ भी आ चुका है। अगर हम आरजी टूल के अंदर डोरेमोन लिखेंगे तो हम डोरेमोन बन जाएंगे। चलो वाला देख ही लेते हैं क्या हम डोरेमोन बनते हैं या फिर नहीं। तो यहाँ पर मैं जल्दी से डोरेमोन लिख देता हूँ एंड यहाँ पर डोरेमोन मैं देखता हूँ लिखने से यहाँ पर मैं डोरेमोन बनूंगा या फिर नहीं।
एंड यहाँ पर मैं डोरेमोन लिख देता हूँ। एंड गाइस यहाँ पर मैं टिक कर दिया हूँ, लेकिन यहाँ पर ये वाला चीट कोड एक्टिवेट नहीं होता, इसी हिसाब से ये वाला मैं बस्टेड रहता है। सो बस गाइस आज वाली वीडियो इतनी थी। एंड अगर आपके पास भी ऐसे ही कुछ अमेजिंग अमेजिंग मिथ्स हैं न्यू अपडेट के, तो जल्दी से कमेंट सेक्शन के अंदर बता दो, मैं आपके वो वाले मैं नेक्स्ट अपडेट के अंदर मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर ट्राई करूंगा। तो तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।